अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ पकोड़ा कड़ी। बहुत ही सिंपल, बहुत ही इजी recipe है ये। आप लोगों ने इसको ट्राई करना है। इसके लिए जिन चीज़ों की मुझे ज़रूरत है, उनमें शामिल है सबसे पहले दही। दही मैंने एक पाव ली है। चार चम्मच मैंने बेसन के लिए हैं। ये चम्मच आप देख सकते हैं। यही चम्मच मैंने लिया था। एक प्याज लिया है, लहसुन लिया है। उसके अलावा मुझे जिन मसालों की ज़रूरत है, उनमें नमक है, सुरख मिर्च है, हल्दी पाउडर है और सूखा धनिया है। सबसे पहले मैंने दही को और बेसन को मिक्स कर लिया था। उसके बाद मैंने ये सारे मसाले जो हैं वो डाल दिए थे। आप देख सकते हैं एक बाउल ले लिया है मैंने। इस बाउल के अंदर मैं सारी चीज़ों को मिक्स कर लूँगी, लेकिन इस स्टेज पे अभी मैंने प्याज और लहसुन नहीं डालना। आप देख सकते हैं सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं अच्छे से। अब मैं इसके अंदर पानी डाल दूँगी। पानी मैंने पाँच गिलास डाले थे, ये वाला गिलास मैंने यूज़ किया था। अब एक कढ़ाई ले ली है मैंने, उस कढ़ाई के अंदर ये सारा मिक्सचर जो मैंने बनाया है ये इसको डाल दूँगी। ये देखें सारा मिक्सचर मैंने इसके अंदर डाल दिया है, फ्लेम ऑन रखी हुई है। अब इसको मैं 25 मिनट तक पकने दूँगी। हल्का हल्का बॉयल आना शुरू हुआ है तो मैंने इसके अंदर प्याज डाल दिए हैं और लहसुन का पेस्ट बना के डाल दिया था इसके अंदर। और ऊपर से इसका मैंने ढक्कन बंद कर दिया है। अब तकरीबन 25 मिनट तक ये पकता रहेगा बिल्कुल हल्की आंच पे। इसको मैंने पकाने के लिए छोड़ दिया था और साथ पे मैं पकोड़े बनाने लग गई थी। पकोड़ों के लिए मुझे ये चीज़ें ज़रूरत थी जिसमें आलू, प्याज और बेसन की ज़रूरत थी। इन सब चीज़ों का मैंने मिक्सचर बना लिया था। ये देखिए मिक्सचर बन चुका है। सब्ज़ मिर्चें भी डाली थी। आप देखें आप ये कढ़ी अच्छे से बॉयल हो रही है। कढ़ी एक साइड पे बॉयल हो रही थी और साथ साथ मैं पकोड़े बना रही थी। ये देखिए अब पकोड़े बन चुके हैं। और उधर से मैंने कढ़ी का चूल्हा जो था वो बिल्कुल ऑफ़ कर दिया था। पाँच मिनट के लिए चूल्हा ऑफ़ कर दिया था।
अब मैं इसके अंदर पकौड़े शामिल कर दूँगी। अगर उसी गर्म बॉयल होते हुए कढ़ी के अंदर मैं पकौड़े शामिल करती तो मेरे सारे पकौड़े टूट जाते, इसीलिए फ्लेम ऑफ़ कर दी थी। अब मैंने एक फ्राइंग पैन ले लिया है।
जी तो अब मैंने एक
फ्राइंग पैन ले लिया है, उसके अंदर मैंने हाफ़ कप ऑयल डाल दिया है। ऑयल के अंदर मैंने ज़ीरा डाल दिया है एक चम्मच भर के। अब मैं इसके अंदर सुरख मिर्च डाल दूँगी हाफ़ चम्मच और फ़ौरन से ही फ्लेम ऑफ़ कर दूँगी और इसका तड़का लगा दूँगी। आप देख सकते हैं, ये देखें तड़का लग गया है। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की कढ़ी रेडी हो चुकी है। आप इसकी लुक देख सकते हैं। जो आखिरी स्टेप है इसमें वो ये होगा कि बस मैंने ऊपर से कसूरी मेथी जो थी वो डाल दी थी। कसूरी मेथी की बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू होती है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप लोग भी ज़रूर कढ़ी के अंदर डाला करें। मैं जब भी कढ़ी बनाती हूँ तो ज़रूर एंड पे इसको डाल देती हूँ। अब ये बिल्कुल रेडी हो चुकी है। डिश आउट मैंने कर लिया था इसको। इसकी फ़ाइनल लुक क्या है, बहुत ज़बरदस्त किस्म की पकौड़ा कढ़ी रेडी हो गई है। ओके, अल्लाह हाफिज़।